आप यहाँ के इंचार्ज हैं या नहीं? आप यहाँ के इंचार्ज हैं या नहीं? छोड़िए, छोड़िए।
ये गर्मा गर्म बहस Kota के जेके लोन अस्पताल में हो रही है,
तो बताना तो पड़ेगा। आप जिम्मेदारी नहीं ले सकते। डॉक्टर साहब, कैसे आदमी को आपने जिम्मेदारी दी हुई है?
जहां 48 घंटों में 10 बच्चों की मौत पर हड़कंप मचा हुआ है।
सिलेंडर सर, गैस सिलेंडर लाने के लिए
राष्ट्रीय बाल आयोग के अध्यक्ष Priyank kanoongo अस्पताल में ठेला देखकर भड़क उठे। उनका गुस्सा 24 घंटे पहले अस्पताल के अधीक्षक बने सुरेश चंद्र दुलारा पर निकला तो नए अधीक्षक का दुलार अस्पताल से खत्म हो गया।
आप यहाँ के इंचार्ज हैं या नहीं?
उन्होंने फौरन इस्तीफे की पेशकश कर दी।
छोड़िए,
छोड़ दिया सर, सर।
छोड़िए। यहाँ जो jk lone hospital के अधीक्षक डॉक्टर दुलारा बड़े ही गैर जिम्मेदार ऑफिसर हमको समझ में आए हैं। यहाँ पे साफ़ सफाई की हालत बहुत ख़राब है और कोई शक नहीं इस कारण कि सेप्टिसीमिया के कारण बच्चों की मौत हुई होगी। देखिए, बच्चों का जीवन अनमोल है और इस तरह की लापरवाही आयोग कतई बर्दाश्त नहीं करेगा और अपनी सख्त कार्रवाई के लिए आयोग अनुशंसा भारत सरकार को भी देगा और राज्य सरकार को भी देगा।
जहाँ तक इस चीज़ का सवाल है कि उन्होंने उनसे मेरी बात हुई कि आप तो मेरे मुंह से निकला भी है कि यस, अगर मेरे को ये कल ही दोपहर में ज्वाइन किया है, मेरे को जानकारी नहीं पूरे अस्पताल की, अगर नहीं और उनके हिसाब से लगता है तो I can resign, मैं इस पोस्ट से रिज़ाइन भी कर सकता हूँ, ऐसा कुछ नहीं है। प्रशासन कोई चाहे तो सुटेबल व्यक्ति ढूंढ सकता है हमारे पर कॉलेज से, और दूसरे किसी को भी लगा सकते हैं।
Kota के सरकारी अस्पताल में बच्चों की मौत पर जयपुर से दिल्ली तक हड़कंप मचा है। Lok Sabha Speaker Om Birla का संसदीय क्षेत्र है। कल वो अस्पताल का दौरा करने आए। मौत के आंकड़ों की सियासत पर नसीहत देकर चले गए।
सरकारें अपना काम करें, उनको करना चाहिए, हम किसी पर आरोप नहीं लगाते। हमारा एक ही कहना है कि किसी भी नवजात बच्चे की या शिशु की या बड़े बच्चे की मृत्यु चिकित्सा लापरवाही के कारण नहीं होना चाहिए और उपकरणों की कमी के कारण नहीं होना चाहिए।
बच्चों की मौत पर संवेदना दिखाने, एक्शन लेने, जिम्मेदारी लेने की अपेक्षा सूबे के मुखिया से भी की जाती है।
लेकिन उन्होंने बच्चों की मौत पर जो सफाई दी उससे हर कोई हैरान रह गया।
ये आपको अगर आंकड़े बताऊं आपको मैं, सबसे कम जाने 6 साल में इस साल गई है, सबसे कम जाने गई है। ये आपको लगता है क्योंकि कोई बात, मौत एक भी होना बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण होता है, बच्चे की मौत होना। पर मौतें 1500 भी हुई एक साल के अंदर, 1400 भी हुई है, 1300 भी हुई है, इस साल करीब लगभग 900 हुई है। पर 900 क्यों हुई है, क्यों हो, मौत एक भी नहीं होनी चाहिए। तो पूरे देश के अंदर, पूरे प्रदेश के अंदर, हर अस्पताल के अंदर 3, 4, 5, 7 मौतें होती है, प्रतिदिन होती है, कोई नई बात नहीं। जयपुर में भी होती है। मैंने पूरी तरह वहाँ जांच करवाई है, एक्शन भी कम कर रहे हैं।
48 घंटे में 10 बच्चों की मौत, महीने भर में 77 बच्चों की मौत, साल भर में 900 बच्चों की मौत। संख्या सुनकर कलेजा फट जाना चाहिए, लेकिन जब दिल ही पत्थर का हो तो किसे फर्क पड़ेगा। वो इतिहास का नंबर पेश करेंगे और इतिहास वाले मौजूदा आंकड़ों का खेल खेलेंगे। शर्म तो उन्हें आती ही नहीं है।